मोदी सरनेम वाले केस में राहुल गांधी की जो सदस्यता चली गई थी वो सुप्रीम कोर्ट की वजह से बहाल हो गई. सदस्यता बहाल होने के बाद वो फिर से सांसद बन गए, लेकिन संसद के इस सत्र के दौरान चार सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया. सस्पेंड होने वाले सांसदों की लिस्ट पांच होते होते रह गई. लिस्ट में सबसे पहला नाम रहा ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस के डेरेक ओ ब्रायन का, जो पूरी तरीके से नहीं बल्कि लगभग लगभग सस्पेंड होते हुए रह गए. उनके पहले और बाद जिन चार लोगों का सस्पेंशन हुआ उनमें कांग्रेस के सीनियर लीडर और लोकसभा के leader of opposition Adhir Ranjan Chowdhury और आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा के नाम शामिल हैं. ये सबसे लेटेस्ट हैं. इन दोनों के अलावा आम आदमी पार्टी के ही संजय सिंह और सुशील कुमार रिंकू को भी सस्पेंड कर दिया गया. विपक्ष का आरोप है कि इस तरीके के सस्पेंशन से लोकतंत्र का गला घोंटा जा रहा है. ऐसे में इस स्टोरी में बात करेंगे कि आखिर इन चार सांसदों को क्यों सस्पेंड किया गया. बाकी Uncut के स्मार्ट व्यूअर्स के ऊपर ये तय करने की बात रह जाएगी कि इनका सस्पेंशन सही है गलत है. शुरू करते हैं स्टोरी, लेकिन सबसे पहले ऐसी स्टोरीज के लिए आप Uncut को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा. तो अधीर रंजन चौधरी के सस्पेंशन का जो मोशन है वो parliamentary affairs minister Pralhad Joshi ने आगे बढ़ाया था. चौधरी को पीएम नरेंद्र मोदी पर हमला करने और मंत्रियों को डिस्टर्ब करने की वजह से सस्पेंड किया गया है. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके साथ ऐसा पहली बार हुआ है और अब ये मामला प्रिविलेज्ड कमेटी के पास जा सकता है. अब आपका यहाँ एक सवाल ये हो सकता है कि चौधरी ने एग्जैक्टली क्या किया कि उन्हें सस्पेंड कर दिया गया. तो उन्होंने किया ये कि उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी को लेकर कह दिया कि मणिपुर के मामले पे वो नीरव होकर बैठे हैं. बाद में जब उनसे इस पर सवाल किया गया तो जवाब में चौधरी ने मीडिया से कहा कि वो किसी को ऑफेंड नहीं करना चाहते थे. उनके मुताबिक नीरव का किसी व्यक्ति से लेना देना नहीं है. अपनी सफाई में चौधरी ने कहा कि नीरव का मतलब साइलेंट होता है और वो ये कहना चाह रहे थे कि पीएम मोदी मणिपुर के मामले में साइलेंट हैं. वैसे आपको ये तो पता ही होगा कि मणिपुर पर पीएम नरेंद्र मोदी की चुप्पी को बड़ा मुद्दा बनाकर विपक्ष ने इस संसद सत्र को लगभग नहीं चलने दिया. चौधरी ने तो ये दावा भी किया कि पीएम को ऐसे बयान से कोई दिक्कत नहीं हुई. उन्होंने कहा कि पीएम के दरबारियों को दरबारियों को इससे तकलीफ हुई और उन्होंने ही चौधरी को सस्पेंड करवा दिया. इन सब पर कांग्रेस का कहना है कि ये अलोकतांत्रिक है, अनडेमोक्रेटिक. कुछ ऐसे ही लाइन लेते हुए आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने अपने ट्विटर बायो में खुद को सस्पेंडेड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बताया है. उनके मामले में हुआ ये कि जब the government of national capital territory of Delhi amendment bill 2023 पर बहस चल रही थी तब कमेटियों का जिक्र हुआ. जिन लोगों को, जिन मेंबर्स को उनके नाम इन कमेटियों के लिए रेफर किए गए थे उनमें से कईयों ने राज्यसभा में इसकी शिकायत की कि उनका नाम बिना उनके परमिशन के, बिना उनसे पूछे रेकमेंड किया गया है. फिर राघव पर ऐसे आरोप लगे कि उन्होंने ऐसे सदस्यों के सिग्नेचर को फॉर्ज किया है और यही उनके सस्पेंशन की वजह बनी. हालांकि राघव का दावा ये है कि ऐसे किसी कमेटी के लिए कोई सदस्य किसी भी सदस्य को नॉमिनेट कर सकता है, इसके लिए सिग्नेचर या रिटर्न परमिशन की दरकार नहीं होती है उनके अकॉर्डिंग.
वैसे राघव चड्ढा आम आदमी पार्टी के इकलौते ऐसे सांसद नहीं है जिनके साथ ऐसा हुआ है। संजय सिंह आम आदमी पार्टी के सबसे वोकल सांसद राज्यसभा के, वो बार बार चेयर के डायरेक्शन को वायलेट कर रहे थे, जिसकी वजह से आम आदमी पार्टी के सबसे वोकल सांसद को सस्पेंड कर दिया गया। पार्टी के इकलौते लोकसभा सांसद सुशील कुमार रिंकू को चेयर की तरफ पेपर फेंकने के लिए सस्पेंड कर दिया गया। तीन अगस्त को उनको सस्पेंड किया गया, पहला सस्पेंशन था सबसे पहला। टीएमसी के डेरेक ओब्रायन पूरी तरीके से इस लिस्ट का हिस्सा नहीं बन पाए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो सस्पेंड होते होते रह गए। ऐसे में इन तमाम सस्पेंशंस और इनके कारणों को जानने के बाद आप अपनी राय ज़रूर बताइएगा कि आप इन्हें किस तरीके से देखते हैं। बाकी ऐसी ही स्टोरीज़ के लिए आप Uncut को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखते रहिएगा Uncut. मेरा नाम है तरुण।